हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show M K J talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप भाई? वेदांता को लेकर बहुत सारे निवेशक बड़े परेशान हैं। जिस तरह से वेदांता का शेयर गिरा है और अपने बावन हफ्ते के लो पर आ गया है, लोगों में एक कहते हैं ना निराशा की लहर दौड़ गई है। आइए इसके बारे में आज बखूबी चर्चा करेंगे और मैं आपको लेके चलता हूं वेदांता की परफॉर्मेंस के ऊपर, किस तरह की कंपनी है। देखो, पहली बात समझिए वेदांता करती क्या है। वेदांता बेसिकली एक डाइवर्सिफाइड नेचुरल रिसोर्स ग्रुप है जो नेचुरल रिसोर्सेज से related exploring, extraction, processing, minerals की, ऑयल्स की, गैस की। इसके अलावा अगर आप देखेंगे ये जिंक में इन्वॉल्व है, लेड में इन्वॉल्व है, सिल्वर में इन्वॉल्व है, कॉपर में, एल्युमिनियम में, आयरन ओर में, ऑयल एंड गैस में। और इसका प्रेजेंस, ये ट्रूली मल्टीनेशनल कंपनी है, इसका प्रेजेंस जो है इंडिया में है, साउथ अफ्रीका में है, नामीबिया में है, आयरलैंड में है, लिबीरिया में है एंड यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यानी यू ए ई में भी ऑपरेट करता है। अब इसका अगर इंटरेस्ट देखोगे पावर जनरेशन में है, स्टील मैन्युफैक्चरिंग में है, पोर्ट ऑपरेशंस में है, मतलब इवन ये ग्लास सबस्ट्रेट करके जो है साउथ कोरिया और ताइवान में बनाता भी है। अगर इसका रेवेन्यू देखोगे तो इंडिया से लगभग पैंसठ परसेंट है, मलेशिया से नौ परसेंट है, चाइना से तीन परसेंट है, यू ए ई से एक परसेंट है और बाकी जगहों से बाईस परसेंट है। कंपनी की जो सबसे बड़ी खूबसूरती आप देख सकते हैं डिविडेंड यील्ड है जो कि बयालीस पॉइंट सात परसेंट है। यानी शेयर का भाव जो है आज की डेट में, कैलकुलेटर ले लीजिए मैडम, दो सौ चालीस रुपये है। दो सौ चालीस का अगर आप बयालीस परसेंट निकालते हैं तो लगभग सौ रुपये के आसपास आएगा। यानी एक साल में ये सौ रुपये का डिविडेंड बांट चुका है। यानी अगर हमारे बुक्स के अंदर इसका शेयर ढाई सौ का कंटिन्यू करता है तो ये डेढ़ सौ की इफेक्टिव कॉस्ट है, तीन सौ का कंटिन्यू करता है तो दो सौ की इफेक्टिव कॉस्ट है। अगर आपने एक साल से ज़्यादा होल्ड किया, सौ रुपये का डिविडेंड दे चुका है। रोस और आर ओ ई इसकी बहुत बढ़िया है। इसमें प्रॉब्लम सबसे बड़ी एक ही है, वो ये कि भाई साहब इसके ऊपर डेट्स बहुत ज़्यादा और डेट्स को सर्विस करने के चक्कर में ही ये हाई डिविडेंड देता है, जिससे इसकी पेरेंट कंपनी को डिविडेंड मिलता है और वो अपने डेट्स को मैनेज करती है। अब कंपनी का देखिए इस वक्त बावन वीक लो देखेंगे ना आप, क्या है दो सौ सैंतीस, बावन वीक हाई देखेंगे तीन सौ इकतालीस, आज का भाव दो सौ अड़तीस, यानी आज ही इसने अपना बावन हफ्ते का लो बनाया है। अब इसने ना लेटेस्ट जो इसकी इंफॉर्मेशन आई थी उसके चलते इसने डिविडेंड डिक्लेयर किया साढ़े अट्ठारह रुपये का।
और उसकी डेट नहीं आ रही है कोई, और मैं बड़ा कंफ्यूज भी हूँ। जब इसके रिजल्ट आए थे तो साढ़े अट्ठारह रुपये का इन्होंने डिविडेंड एक और दिया। अब मैं उसको सब जगह खोज चुका हूँ, मुझे लगा शायद मैं गलती कर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट से भी कहा देखो, सबने देखा डिविडेंड है सर साढ़े अट्ठारह का, डेट उसकी डिक्लेयर अभी तक नहीं हुई ताकि पता चल सके एक्स डिविडेंड है। अब इसका फ्यूचर पीछे डिस्काउंट पे कोट कर रहा था, तो मैंने एक वीडियो लेके आया था पीछे फ्राइडे को ही, तो थर्सडे को, सैटरडे को, तो मैंने बताया था कैसे इसका फ्यूचर डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा था, मैंने इसमें काम किया। तो कई बच्चे कह रहे थे सर तो डिविडेंड का क्या होगा। एक्चुअली डिविडेंड जब दो परसेंट से ज़्यादा होता है, जैसे शेयर का भाव क्या है दो सौ पचास के आसपास है, दो परसेंट कितना हो गया पाँच रुपये, पाँच रुपये से अगर ऊपर का डिविडेंड होगा तो वो एफ एन ओ में भी उसका बेनिफिट मिलेगा। कॉल और पुट के स्ट्राइक प्राइस जो है साढ़े अट्ठारह रुपये का डिविडेंड है उससे कम हो जाएंगे जब एक्स डेट होगी, और फ्यूचर में आपको साढ़े अट्ठारह रुपये का क्रेडिट भी मिल जाएगा। यानी एक प्रकार से मोटा मोटा आप कह सकते हैं फ्यूचर वालों को भी डिविडेंड मिलता है, कैश वालों को भी डिविडेंड मिलता है, अगर डिविडेंड मार्केट प्राइस से दो परसेंट से ज़्यादा हो। तो इसका जो साढ़े अट्ठारह का डिविडेंड है वो बाकायदा उनको भी मिलेगा जिन्होंने फ्यूचर खरीदा हुआ है, उसका क्रेडिट उनको आ जाएगा उनके अकाउंट के अंदर। तो ये बात भी मैंने आपको क्लियर कर दी। अब कई कुछ प्रॉब्लम्स हैं। एक प्रॉब्लम ये है प्रमोटर ने सब कुछ हेज किया। अभी प्रमोटर ने अपनी चार परसेंट इक्विटी बेची है, जिसको बड़े इन्वेस्टर्स ने उठाया, एफ आईज ने उठाया, दो एफ आईज ने, मैं नाम भूल गया, जिसके चलते उसके बाद से शेयर लगातार गिर रहा है। पीछे जब मैंने इसमें काम किया, एक दिन मैंने एक अपने शेयर बेच के इसका इसका फ्यूचर खरीदा, तब करीबन सत्रह साढ़े सत्रह रुपये का डिस्काउंट था फ्यूचर पे। अगले दिन पंद्रह साढ़े पंद्रह का था। फिर मैंने एक या दो और किए, टोटल मैंने पाँच किए थे इसमें। फिर उसके अगले दिन जो था चौदह साढ़े चौदह का रह गया, मैंने किया। उस दिन वो जाते जाते शाम को, शायद ये बात थर्सडे की है फ्राइडे की है, थर्सडे या फ्राइडे की, वो प्रीमियम खत्म हो गया शाम तक। और आज वो प्रीमियम प्रीमियम बन चुका है, डिस्काउंट रहा ही नहीं है, यानी डिस्काउंट बिल्कुल ही खत्म हो गया। मैं आपको आज लेटेस्ट बता देता हूँ, आप भी चेक कर सकते हो प्लेटफॉर्म पे जाकर। देखो आज वेदांता क्लोज हुआ है दो सौ सैंतीस रुपये पचानवे पैसे, अक्टूबर का फ्यूचर है दो सौ अड़तीस रुपये अस्सी पैसे। तो कहाँ एक रुपया प्रीमियम ही आ गया। अब देखो यार, पता शेयर बाजार में कुछ नहीं होता। पहली बात, मैं आपसे जो स्टॉक डिस्कस कर रहा हूँ तो मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, आप बाय करें सेल करें। ये तो हम चौपाल में बैठे हैं, आपस में डिस्कस करते हैं, अपने दुख दर्द बांटते हैं। मेरी बात समझ रहे हैं? अब मैंने क्या करा था, अपने शेयर्स बेचे, फ्यूचर खरीद लिए, एक कॉल भी बेच दी। अब दो पुट्टे बेच रखी थी मैंने दो सौ पचास दो सौ साठ की, वो दोनों इन the money हो गई। चूंकि फ्यूचर डिस्काउंट पे चल रहा था तो मैंने क्या किया, फ्यूचर खरीद लिया, पुट्टे स्क्वायर ऑफ कर दी। तो मेरा ना एक्चुअली देखा जाए टाइम वैल्यू ऑफ मनी खत्म ही हो गया था। यानी दो सौ पचास की पुट जो थी लगभग दो सौ पचास की पड़ी मुझे, और दो सौ साठ की जो पुट थी वो दो सौ पचपन की पड़ी, और कम पड़ गई थी शायद, आपने कैलकुलेट किया था ना। यानी उसमें मैं नुकसान नहीं हुआ, मतलब जो स्ट्राइक प्राइस था उसी पे हमने फ्यूचर उठ गए, क्योंकि फ्यूचर सत्रह उस वक्त डिस्काउंट पे चल रहा था, अब ध्यान नहीं रहता ना, पंद्रह साढ़े पंद्रह, तीन दिन मैंने इसमें लगातार काम किया। अब वो फ्यूचर प्रीमियम पे आ गया। एक मैंने कॉल बेच दी, दो सौ सत्तर रुपये की। अब इसमें साढ़े अट्ठारह रुपये का डिविडेंड है, वो डिविडेंड का मैं वेट कर रहा हूँ, वो डिविडेंड आएगा तो उसकी फिर अपना डिविडेंड खा पी के फिर देखते हैं इसमें क्या करना है। अब चलते चलाते हुआ क्या, मेरे चौदह सौ तो इसमें फ्यूचर आ गए, चौदह हज़ार के सात लॉट, और मेरे पास सोलह सौ कैश में शेयर पड़े। उसका जो कैश आया वो मेरी पुट्टे इन the money हो गई, तो उनकी मैंने डिलीवरी उठा ली। अब कैश की शॉर्टेज हो गई। अब देखो रिस्क मैनेज करने की मैं बात करता हूँ, मैंने क्या करा दबा के, मुझे थोड़ा डाउट हो रहा है क्योंकि जब अच्छा थोड़ा पहले इसकी डिस्कशन कर लें। अब कंपनी की जो है अच्छी परफॉर्मेंस है, ओवरऑल तो सब बढ़िया ही चल रहा है, बस चिंता का विषय क्या है कि पीछे इसने पचास रुपये का ई पी एस निकाला था, अब की बार ई पी एस इसका अट्ठाईस पैंतालीस आया मार्च दो हज़ार तेईस में, और अभी ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का और कम हो रहा है क्योंकि इस क्वार्टर के रिजल्ट थोड़े बढ़िया नहीं आए। जून क्वार्टर के आप देखेंगे ना रिजल्ट अच्छे नहीं आए हैं। इसका प्रॉफिट जो है अगर जून बाईस से कंपेयर करेंगे बहत्तर सौ साठ था और इस बार जो है चार हज़ार छियासी है, तो इतना मज़ेदार नहीं आया। सात रुपये दस पैसे की ई पी एस है। इसको उससे डिविडेंड मिलेगा ना हिंडाल्को से, तो उसने कर कर आके मेरे ख्याल साढ़े अट्ठारह का डिविडेंड दिया। आप भी चेक करना, कमेंट बताओ मैं गलत तो नहीं कह रहा ना, आप चेक करो फिर उसके बाद यूट्यूब पे, मिंट पे देखा था, इकोनॉमिक टाइम्स पे देखा था मैंने कई जगह, जो आप सर्च करना लेटेस्ट डिविडेंड। पिछले साल जुलाई में इसका एक्स डिविडेंड हुआ था, तब साढ़े उन्नीस रुपये का डिविडेंड था। मैं साढ़े अट्ठारह की डिविडेंड की बात कर रहा हूँ, मई मई में भी दिया है डिविडेंड, साढ़े अट्ठारह का था वो। जो अब दिया उसकी डेट अभी तक नहीं आई है, तो जरा आप चेक करिएगा अपना गूगल करके और फिर मुझे बताइए कमेंट में कि वाकई डिविडेंड है कि नहीं। अब कंपनी की प्रॉब्लम क्या है, इसकी बोरोइंग बहुत ज़्यादा है, प्रमोटर की भी ज़्यादा है। अब पीछे तो देखो आप सितंबर दो हज़ार बीस में चले जाओ, इस प्रमोटर होल्डिंग पचास परसेंट थी, जो बढ़ाते बढ़ाते उन्होंने sixty nine point six eight कर दी। अभी उन्होंने चार परसेंट शेयर बेचे हैं, तो इनकी होल्डिंग अब तिरसठ चौंसठ परसेंट के आसपास रह गई है। डी आईज़ की होल्डिंग बहुत थी जो धीरे धीरे घटती घटती रही, एफ आईज़ की होल्डिंग भी धीरे धीरे घटती घटती रही है। अब डी आईज़ की एफ आईज़ की holding seven point four eight है। पब्लिक की होल्डिंग जो है पीक पे चली गई थी सोलह पॉइंट सिक्स सेवन, जो अब फोर्टीन पॉइंट टू नाइन आ गई है। तो ओवरऑल थोड़ा high risk high volatile share है, पर काफ़ी समय से दो सौ पचहत्तर छिहत्तर में चिपका हुआ था। वो न्यूज़ क्या आई कि प्रमोटर अपने शेयर बेच रहे हैं, साला ऐसा गिरना शुरू हो गया, गिरते ही चला गया। और जो नई है उन्होंने खरीदा है वो fifty eight two fifty eight rupees कुछ पैसे पे खरीदा है उन्होंने। तो मेरे को समझ नहीं आ रहा इतने बड़े एफ आईज अगर शेयर खरीद रहे हैं तो पागल तो है नहीं। तो मेरे पास तो इसमें बड़ी होल्डिंग है, तो मैं तो थोड़ा बायस्ड हो ही जाऊंगा कि यार शेयर अच्छा होना चाहिए, मैंने होल्डिंग ले रखी है। पर कहीं ना कहीं यार इतने शेयर लेके मन खराब भी हो रहा है। पर इसका डिविडेंड भी बहुत खाया हुआ है। मेरी कॉस्टिंग शेयर की क्या आ रही होगी, दो सौ से भी कम। बुक्स में ज़्यादा थी क्योंकि डिविडेंड जब मिलता है तो शेयर की कॉस्ट कम नहीं होती ना। मतलब आपने शेयर तीन सौ पे खरीदा, सौ रुपये डिविडेंड आ गया, तो बुक्स में तो शेयर तीन सौ का ही चलेगा ना, पर इफेक्टिव कॉस्ट तो आपकी दो सौ की होगी, तीन सौ माइनस सौ। अब आप ढाई सौ का बेच दोगे सपोज तो पचास का नुकसान हो जाएगा, लेकिन आपको पचास का फायदा होगा क्योंकि सौ रुपये डिविडेंड भी तो आया।
तो अब डिविडेंड इसके इस साल भी इस तरह से आ जाएं जैसे पिछले साल दिया इसने। पिछले साल डिविडेंड यील्ड देखेंगे पागल हो जाएंगे आप। यहाँ देखिए फोर्टी टू पॉइंट सेवन, इस साल भी फोर्टी टू पॉइंट सेवन की डिविडेंड यील्ड आ जाए, मैं कहता हूँ पच्चीस तीस परसेंट भी आ जाए तो सत्तर परसेंट पैसे तो निकल ही आए मार्केट रेट के ऊपर। साला शेयर तो लगभग फ्री हो गया। बढ़िया कंपनी है, सब अच्छा है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, सेमीकंडक्टर की ये बात करता है। पिछली बार इसने सेमीकंडक्टर की बात की थी, फिर बोला नहीं वो हमारी पेरेंट कंपनी करेगी। शेयर बड़ा सेमीकंडक्टर की न्यूज़ पे फिर गिर गया। अब फिर बोल रहे हैं अब तो हम वेदांता में लगाएंगे सेमीकंडक्टर, अब की बार शेयर चला ही नहीं, उन्होंने कहा साला कहीं लल्लू ना बना रहे हो। तो थोड़ा सा ना क्रेडिबिलिटी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, तो समझ नहीं आ रहा कि शेयर का क्या हाल है। तो आदमी को अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से इसमें काम करना चाहिए। भाई मेरी तो पोजीशन ज़्यादा है, पर मैं किसी को राय नहीं दूंगा कि बहुत ज़्यादा पोजीशन किसी एक शेयर में रखे। मेरी क्योंकि बड़ा पोर्टफोलियो तो एक शेयर में इतनी पोजीशन नहीं होती है। तो अब थोड़ा सा तो मेरे को भी थोड़ा सा लग रहा है, मैं तो डिविडेंड के चक्कर में लिया था। मैंने कहा साढ़े अट्ठारह का डिविडेंड है, पंद्रह रुपये का मान लो डिस्काउंट है एवरेज, साढ़े अट्ठारह साढ़े तैंतीस रुपये बच रहे हैं। होल्ड करते हैं शेयर, साढ़े अट्ठारह का डिविडेंड का क्रेडिट मिल जाएगा, फ्यूचर भी सस्ता है, तो मेरे को तो नुकसान नहीं है। आज मैं फ्यूचर वापस बेच के शेयर खरीद लूँगा तो फ़ायदा ही हो जाएगा। लेकिन मन उतना खुश नहीं है ना, नहीं समझे आप। मन चाहता है इसमें कम चौदह लॉट हैं, चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार शेयर हैं, तो कम से कम पाँच सात आठ लाख रुपए तो बचे ना एक राउंड में। तो मैं खुद तेज़ी का इंतज़ार कर रहा हूँ, पर शेयर काफ़ी इस वक्त थोड़ा डमाडोल से ही हो रहा है। देखो यार, मैं ये बातें इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं थोड़ा सा आपको किसी को भी एंकरेज करूँ कि भाई शेयर ख़रीद लो या डिस्करेज करूँ भाई शेयर बेच दो, क्योंकि मेरा कोई ऑब्जेक्टिव शेयर खरीदने बेचने का नहीं होता है। मैं तो मार्केट को समझने की कोशिश करता हूँ अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से। अब आप कहेंगे आपने तो बहुत सारे शेयर ले लिए, पर मेरा रिस्क एपेटाइट हाई है ना। अब आप समझो ना, मेरे पास अगर पंद्रह हज़ार शेयर हैं भी तो पंद्रह हज़ार शेयर कितने के, ज़्यादा के थोड़ी हो जाए, देखना नहीं है। पंद्रह हज़ार को ढाई सौ से मल्टीप्लाई कर दो मोटा मोटा, पंद्रह हज़ार से ज़्यादा ही है, पंद्रह छः सौ है,
सैंतीस पचास।
सैंतीस पचास के हैं, ठीक है। पंद्रह, इसमें से कम से कम दस अस्सी रुपये डिविडेंड आया होगा मेरे को, पंद्रह दस हज़ार शेयर पे आठ लाख का डिविडेंड आ चुका है करीबन पिछले साल में। अगर दस हज़ार शेयर भी रहे हों अस्सी रुपये के हिसाब से आठ लाख, नहीं दस हज़ार शेयर आठ लाख का, तो मेरी कॉस्ट तो कम ही हो गई ना काफ़ी। और अभी दो पुट्टे इन the money हो गई इसकी वजह से। मैं नॉर्मली इसकी पुट बेचता नहीं था, इसी बार दो बेची, दोनों इन the money हो गई।
अब प्रभु की कृपा है, प्रभु की लीला है, क्या बोल सकते हैं। तो भैया अभी तो शेयर में मेरी तो थोड़ी एक्सेसिव पोजीशन हो गई है, हालांकि मैं उसको इतनी एक्सेसिव नहीं मानता क्योंकि मेरे पच्चीस तीस लाख रुपए सारे लगे हुए हैं, तो कोई ऐसी बात नहीं है, आठ लाख का डिविडेंड भी रखा हुआ है, तो मेरी इफेक्टिव कॉस्ट तो रिलेटिवली कम है। बाकी मुझे तो शेयर ठीक लगता है। अगर ये इसका वाकई मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो सेमीकंडक्टर वाली बात इसकी शुरू हो जाए, कोई पुख्ता न्यूज़ आ जाए कि सेमीकंडक्टर का धंधा ये चालू कर रहे हैं, इनका टाइप पीछे फॉक्सकॉन से टाइप हो गया था, फिर सारा ब्रेकअप हो गया, तो लोगों को ना थोड़ा सा ग्रुप पे मज़ा सा नहीं आ रहा, विश्वास सा नहीं आ रहा। अब कह रहे हैं गुजरात में प्लांट लगाना है, उसके लिए बातचीत चल रही है, अलग अलग पार्टियों से बात कर रहे हैं, लगाएंगे जरूर। अब वो अगर इनकी न्यूज़ एक खुल जाती है तो एक बार ही को शेयर में जंप आ सकता है। बाकी इस वक्त तो मम्मी पापा यार कर ही रखी है शेयर की, बड़ी मम्मी पापा की हुई यार, बच्चे बड़े दुखी हैं, जो लोगों का कैपिटल कम होता है ना, फंस जाते हैं तो बड़े दुखी होते हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ भैया अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से काम दो। तो ये तो थी आज की कहानी। अब देखो बाजार का मैं बताऊं, देखो बाजार वैसे तो बुल फेज में है ऐसा मेरा मानना है, और आज की कैंडल इस चीज़ को प्रबल तभी दे रही है क्योंकि हम मिडल बुलिंजर बैंड के पास पहुंच गई और हो सकता है अभी इसी राउंड में हम तेज़ी देखें। पर मुझे ऐसा लगता है अभी बाजार गिरा है ना, तो हो सकता है अभी थोड़े दिन ठंडा रखें। तो मैंने तो यार थोड़ा मन में भय था, फिर वेदांता के मैंने एक चौदह फ्यूचर चौदह हज़ार के फ्यूचर प्लस हैं, पहले में भी क्या था डिस्काउंट पे आ गया था फ्यूचर, वो बाय बैक के चक्कर में मैंने उसके भी शेयर बेच के फ्यूचर खरीद लिया था। तो मेरी जान को तो ये आठ लॉट पड़े हैं और मैं फ्यूचर में जल्दी जल्दी काम नहीं करता तब तक फ़ायदा ना हो। मैं कभी फ्यूचर प्रीमियम पे नहीं खरीदता, मुझे ब्याज नहीं देना, वो ब्याज ही हो गया ना, आधा परसेंट प्रीमियम पे चलता है पर मंथ के हिसाब से। तो मैं तो चक्कर में कैश दे के शेयर ले लूँ, कैश मेरे पास है नहीं, ठन ठन गोपाल। तो दो तीन कॉलें इन the money होंगी, वहाँ से पैसे आएंगे तो दे के शेयर की डिलीवरी उठाऊंगा। तो इसलिए मैं बहुत शांति से चल रहा हूँ, मैं अपना रिस्क मैनेज करने में सबसे आगे हूँ। और आज मैंने जिस तरह का बोला, ऑल दो कैंडल पे तो रिकवरी साफ नजर आ रही है, देखो वी शेप रिकवरी है आप देखो, लेकिन मुझे लग रहा है अभी बाजार हो सकता है मिडल बोलिंजर बैंड काट के वापस फिर नीचे आए, क्योंकि लॉन्ग वालों को इन्होंने बड़े मजे कराए हैं, बड़ी लंबी तेजी कराई है, तो हो सकता है थोड़े दिन लॉन्ग वालों की कटवा दें, अच्छे से उनको डरा दें और लोगों से शॉर्ट करा दें, फिर भागें। तो मुझे तो लग रहा है बाजार थोड़ा वोलेटाइल कि ऊपर नीचे होगा, इसके चलते मैंने तो आज बहुत सारी पुट्टे स्क्वायर ऑफ कर दी। मैं आपको दिखाऊं, मैंने तो बहुत सारी पोजीशन अपनी स्क्वायर ऑफ कर दी। मैं थोड़ा सा रिस्क कवर करके चलता हूँ। देखो मैंने टी सी एस की नौ रुपये भी कर दी, हालांकि सबकी अभी वैल्यू बची हुई थी, अगस्त की थी, मैंने कर दी तेईस सौ बासठ रुपये बचे। फिर मैंने टाटा मोटर की एक रुपये अस्सी पैसे कॉल स्क्वायर ऑफ कर दी, चौदह हज़ार एक सौ रुपये बचे। फिर मैंने बंधन बैंक की भी एक पुट स्क्वायर ऑफ कर दी, पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस बचे। हालांकि बाद में सबके प्रीमियम कम हो गए थे, मैं वेट करता तो और प्रॉफिट होता, पर मुझे क्या पता कम हो जाएंगे। एम एंड एम की मैंने पुट स्क्वायर ऑफ करी, उसमें चौदह हज़ार आठ सौ चालीस बचे। फिर एम एम इंडसइंड बैंक की भी एक, एक पुट स्क्वायर ऑफ कर दी, उसमें पाँच हज़ार एक सौ पचहत्तर बचे। फिर मैंने एम एंड एम की एक और पुट स्क्वायर ऑफ करी जिसमें दस हज़ार सात सौ दस बचे।
फिर मैंने क्या करा, एल टी I am के दो लॉट थे मेरे, दो लॉट थे, उनको भी मैंने स्क्वायर ऑफ किया, चौदह हज़ार आठ सौ पचास बचे। तो भैया फिर टाटा मोटर की एक और कॉल स्क्वायर ऑफ करी, उसमें आठ हज़ार एक सौ बाईस बचे। अब वो कॉल स्क्वायर ऑफ कर दी, अब कॉल मुझे स्क्वायर ऑफ नहीं कर दी, टाटा मोटर मैंने बड़ा खरीदा, आज टाटा मोटर गिरा हुआ था। टाटा मोटर पे भी अगर आप चाहते हैं थोड़ी डिस्कशन तो नीचे कमेंट में लिखिए टाटा मोटर पर डिस्कशन चाहिए, तो कल की वीडियो पे उस पर डिस्कशन लेके आऊँगा। तो इसके चलते मैंने आज कोई लॉस बुकिंग नहीं करी, आ, तो और इसके चलते जो है आज तो ठीक ठाक सा मुझे अच्छा खासा मुनाफा हो गया। मैं काफ़ी अग्रेसिव भी रहा और मैंने दो नई पोजीशनें मैंने बनाई, थोड़ी थोड़ी सेफ सी। आठ मैंने ऑप्शन स्क्वायर ऑफ किए, पचहत्तर हज़ार आठ सौ का प्रॉफिट बुक किया मैंने, और पांच बार मैंने नई पोजीशन में टाटा मोटर तो मैंने आज भी खरीद लिया, हालांकि टाटा मोटर आज खासा गिर गया था। अब टाटा मोटर में क्या है ना, मैंने क्या करा, दो कॉल स्क्वायर ऑफ कर दी, फिर मैंने एक कॉल बेच दी जिसका प्रीमियम इन दो कॉलों का जोड़ से ज़्यादा था और स्ट्राइक प्राइस भी हाई था। तो ये जो मैंने स्क्वायर ऑफ किया इसका तो प्रीमियम वहाँ से मिल जाएगा अगर वो ओ टी एम हो गई, I T M हो गई तो बहुत महंगे रेट के शेयर बिकेंगे। तो दोनों के इसमें हम खुशी हैं, उदास तो है नहीं। लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा ना पोजीशन ओवर हो गई है, जिसके चलते मैंने प्रॉफिट आज अपना बुक किया। तो अब आप समझ ही गए होंगे मेरी सारी की सारी, जो मैं आपको सारी बातें बता देता हूँ। M A C D chart पे बड़े दिनों के बाद हरा हिस्टोग्राम आया और R S I fifty five के आसपास। अब आप कहेंगे सर सब कुछ ठीक है तो आप क्यों इतनी पुट्टे स्क्वायर ऑफ करिए, आपके मन में क्या डर था? क्या डर था अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का बिहेवियर। मुझे लग रहा है कि बाजार उस तक गिर जाए। मैं आपको बताता हूँ क्यों। तो हर चीज़ को यार मैं देखता हूँ, मैं इधर भी देखता हूँ उधर भी देखता हूँ, फिर ही मैं आपको ये सब चीज़ें सिखाने की, इसलिए सब कहता हूँ सीखो यार, अपने हिसाब से ट्रेड करो, किसी के कहने से मत करो। आज जब मैं एशियाई बाजार देख रहा था तो सारे ढीले थे, ताइवान वेटेड तो अच्छा चढ़ा हुआ था पॉइंट नाइन और निकई थोड़ा चढ़ा हुआ था पॉइंट टू नाइन, इसके अलावा सारे बाजार गिरे हुए थे। चाइना भी गिरा हुआ था, ऑस्ट्रेलिया भी गिरा हुआ था, हांगकांग भी गिरा हुआ था, साउथ कोरिया सियोल कॉस्पी भी गिरा हुआ था। और अगर आप यूरोप की तरफ जाएंगे तो मिले जुले संकेत, अभी थोड़े मिले जुले हो गए, जब खुला था तब ये भी सारा लाल था। अब अगर आप वहां जाएंगे यू एस की तरफ तो बढ़िया संकेत है, स्मॉल कैप टू थाउजेंड गिरा हुआ है पर डाउ जोन्स एक परसेंट के करीब तेज है, S and P five hundred point seven percent तेज है, Nasdaq point three one percent तेज है। मैंने अभी सारे ए एम ओ ऑर्डर डाल दिया, आफ्टर मार्केट ऑर्डर, बहुत सारी पुट्टे मैं स्क्वायर ऑफ कर दूंगा कल की। मुझे अगस्त की पोजीशन को ख़त्म करना है, एक दो तीन दिन में ख़त्म कर दूंगा सारी, ताकि यार बाजार अगर झटके से गिरे तो मैं पुट्टे इस वक्त उठाने की मेरी मन नहीं है। हालांकि देखो मैं इमरजेंसी में पैसे रखता हूँ, डेट फंड में पैसे रखे हुए हैं, बट पर मैं डेट फंड को रिडीम नहीं करना चाहता, फंसूंगा तो करूंगा ही, मेरी कॉलेज भी इन the money हो रही है, तो मैं रिस्क को मैनेज करके चलना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ डेट फंड में तब रिडीम करूँ जब बाजार बहुत गिरा हो, जैसे पंद्रह हज़ार आ गया, सोलह हज़ार आ गया, सत्रह हज़ार आ गया। अब आप कहोगे सर इतना तो आएगा ही नहीं, तो ना आए। डेट फंड में मेरे पैसे अब कितने रह गए हैं, अट्ठारह जमा तीस बटा दो, चौबीस पच्चीस परसेंट पैसे मेरे डेट फंड के अंदर है, बाकी तो सारे इक्विटी में ही है। तो ना रिडीम हो अच्छा है, इतने तो रहने चाहिए डेट फंड में। और बहुत अच्छा प्रॉफिट, अनरियलाइज प्रॉफिट इस वक्त मेरा सवा दो के आसपास है, सवा दो रुपये के आसपास। तो सब कुछ ठीक है, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि जब तक मेरी छाती पर ये सात वेदांता के फ्यूचर, एक पेल का फ्यूचर रहेगा, जब तक मैं इनको पार्टली डिलीवरी नहीं उठा लूँगा मेरे को मज़ा नहीं आएगा। वो उठाऊंगा कब? जब ये प्रीमियम पे आ जाएंगे, या फिर मैं वेट करूँगा एक्सपायरी तक। अगर ये दस बारह रुपये प्रीमियम पे आ गए तो निकल जाऊँगा, ये एक्सपायरी तक का वेट करूँगा। तो इस तरह मौके मिलते हैं शेयर बाजार में। हालांकि जब मौका मिलता है हम उसका इस्तेमाल करते हैं तो मन में डर होता है। जैसे टाटा मोटर लगातार गिर रहा, आज भी मैंने तीन सौ शेयर ले लिए और मेरे दस लॉट से ऊपर हो गए, चौदह हज़ार पाँच सौ शेयर हो गए हैं, दो सौ पचास से दो सौ रोड रोड चौदह हज़ार पाँच सौ, चौदह चार सौ पचास शेयर हो गए लगभग। पहले कॉलेज पाँच बीच की हुई थी, आज चार हो गई क्योंकि मैंने दो स्क्वायर ऑफ करके एक बीच। तो रिस्क ऊपर का तो काफ़ी प्रोटेक्ट कर लिया, पर नीचे का छाती पे खड़ा है। साढ़े छः सौ की पुट बिकी हुई है, छः सौ की पुट बिकी हुई है, साढ़े पाँच सौ की बिकी हुई है, कोई दिक्कत नहीं। बहुत गिर गया तब डेट फंड रिडीम करके उनको उठाऊंगा। तो रिस्क मैनेज करके चल रहा हूँ, लेकिन पंगा है। अब मुझे लगता है टाटा मोटर भी ठीक ठाक चलेगा। कारण क्या है, एम एंड एम देखो कितना भाग गया आज। वो Tata motor M and M से कम थोड़ी है। एम एंड एम तो फिर प्रॉफिट में, टाटा मोटर तो लॉस से प्रॉफिट में आया। इसके बाद लैंड रोवर भी है, जगुआर भी है, बड़ा ब्रांड है। बाकी यार जब गिर रहा होता है तो शेयर मन को डर तो लगता ही है। अब बच्चे कहेंगे सर का मन आज उदास है। हाँ उदास है यार, क्या तो उदास है? उदास नहीं है, मैं चिंतन कर रहा हूँ, मन खुश है। आज मैंने इतनी सारी पुट्टे स्क्वायर ऑफ कर दी तो मन खुश है। मेरी करीबन पचास पोजीशनें थी, शायद चालीस पचास पोजीशनें थी अगस्त अगस्त की, जो रिड्यूस होकर मेरे ख्याल पंद्रह और छः इक्कीस बाईस पे आ गई हैं। और कल मैंने जिस तरह सौदे डाले और मार्केट तेज लग रही है, कल और पाँच छः पुट्टे कट जाएंगे। रिस्क अपना कवर कर लेना, फिर शांति से बैठेंगे। अब अगर आप देखोगे जहां nifty फिफ्टी हमारा हरियाली में बंद हुआ आप देख रहे हैं, पर nifty बैंक को वो सब भाग्य प्राप्त नहीं हुआ। nifty बैंक देखो आज जो है कल की क्लोजिंग से नीचे बंद हुआ है और इसका एम ए सी डी चार्ट पे बेरिश क्रॉसओवर बड़ा हो गया और आर एस आई इसका पैंतालीस पॉइंट आठ सात है। बाजार में बड़ी वोलेटिलिटी है, तो चक्कर तो बहुत है बाजार में, चक्कर बहुत है। बाजार को ऐसा किया कभी नीचे कभी ऊपर कभी नीचे कभी ऊपर करते हैं, नीचे गिरता है तो लगता है गिर जाएगा गिर जाएगा, गिर जाएगा, ऊपर चलता नहीं भाग जाएगा भाग जाएगा, ऐसा माहौल बना रखा है। तो भैया रिस्क मैनेज करके चलने में ही समझदारी है। तो यार मैं तो प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से प्रॉफिट पे ही निकलूंगा सदा, क्योंकि मैं अच्छे मन से काम करता हूँ। कभी किसी को मैं उल्टे सीधे बातें नहीं कहता, ना किसी को कहता तू खरीद ले, ना किसी को कहता तू बेच दे। कोई कहता सर हम खरीद ले, मैं तो देख लो बेटा शेयर अच्छा लग रहा है तो खरीद लो, आपके रिस्क एपेटाइट देखो सर बेच दें, बेटा आपको लगता है गिर जाएगा तो बेच दो, तो आप देखो ना आपका रिस्क एपेटाइट क्या है।
मैं जो करता हूँ आपको वीडियो में बता देता हूँ, बच्चों को बता देता हूँ सबको, पर मैं कभी किसी से नहीं कहता भाई आप तुम खरीदो तुम बेचो, क्योंकि मेरा रिस्क एपेटाइट अलग है, आपका रिस्क एपेटाइट अलग है। मैं तो चर्चा में विश्वास रखता हूँ, चर्चा करो, चर्चा में नहीं कोई खर्चा, करे जाओ, अपने हिसाब से काम करो, सिंपल से। कैसा लगा डायलॉग कमेंट में बताइए। तो भैया अब अगर हम बाजार अब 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 बात करते हैं बाकी की मैटर्स की। अंतर्राष्ट्रीय बाजार तो मैं बता दी आपको। देखो फियर में तो बाजार है ही, अब अभी भी फियर में तो है, पचास से नीचे फियर होता है और फियर जो है पचास से काफ़ी नीचे कहीं ना कहीं। देखो मेरे चेहरे पे भी फियर है, मार्केट इंडेक्स भी यही कह रहा है। मैं फियर का ये नहीं फियर करके बैठा हूँ, मैं अपनी पोजीशन काट रहा हूँ, फियर कम कर रहा हूँ। अब ये थोड़ा सा हल्का सा कम हुआ है, ये हल्का सा बढ़ा है, ये हल्का सा कम हुआ है, ये अच्छा खासा कम हो गया है। तो आज वैसे तो सब हल्के हल्के वेरिएशन है, लेकिन चार इंडिकेटर में से तीन में हल्का वेरिएशन ही है पर फेवरेबल है, एक में एडवर्स है। एफ आईज आज भी बेच रहे हैं, देख रहे हैं आ गया डेटा एफ इंडेक्स फ्यूचर्स का, इंडेक्स फ्यूचर्स स्टॉक फ्यूचर का डेटा भी नहीं है, आ, अपने Telegram चैनल में डाल देंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहीं से लेना। बाकी फेक चैनल बने हुए, मैं किसी को टिप नहीं देता, वो मेरे नाम से फोटो वोटो लगा के देते हैं, आपको बचना है उनसे। आज फिर डी आईज ने माल खरीदा और कुल मिला के आज भी आठ सौ ग्यारह करोड़ का बारह करोड़ का माल बिका। तो जब तक एफ आईज माल बेच रहे हैं ना, तो मेरे को भी मन में है कि भैया बाजार चढ़ेगा कैसे, एफ आईज बढ़ाएंगे तो चढ़ेगा। डी आईज तो एक्चुअली आपको डी आईज खरीद लेंगे, अबे डी आईज बदमाश है, एफ आईज जिन शेयरों को बेच रहे होते हैं ना ज़्यादा गिर जाते हैं, डी आईज उनको खरीदते हैं, उससे गिरना रुक जाता है, बढ़ते नहीं है शेयर, बढ़ाते एफ आईज हैं साले। ऐसा मेरा मानना है भाई साहब, ओपिनियन है, गलत भी हो सकता है। मेरा तो मानना है कि बाजार में थोड़ी सी अभी कमजोरी है, लॉन्ग रन अप ट्रेंड बाजार में कमजोरी इस साल मेरा ओपिनियन है इक्कीस हज़ार के लेवल हम सब देखेंगे, चाय पियेंगे इक्कीस हज़ार के लेवल पे इसी प्रोग्राम के अंदर इसी साल। बाकी तो यार ओपिनियन है, नौस्ट्राडामस तो है नहीं, गलती तो हो सकती है, गलत भी हो सकते हैं। अब ये वाला डेटा तो आपको Telegram चैनल पे मिलेगा। अच्छा, अब कल बाजार बंद हुआ उन्नीस हज़ार पाँच सौ सत्रह को, फ्राइडे को, अब खुलता है उन्नीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर पर, लगभग साठ पॉइंट ऊपर, फिर एकदम बॉटम बना लेता है उस वक्त उन्नीस हज़ार पाँच सौ चौबीस का, हालांकि जहाँ पिछली क्लोजिंग थी उससे ऊपर, फिर ऊपर नीचे होता रहता है, फिर बीच में एकदम तेज भागता है, फिर हल्का गिरता है, फिर ऊपर रिकवरी ले लेता है। अल्टीमेटली उन्नीस हज़ार छः सौ बीस का यहाँ पीक बनाता है, उससे थोड़ा कम उन्नीस हज़ार पाँच सौ सत्तानवे पर अस्सी पॉइंट बढ़कर पॉइंट फोर वन की तेजी के साथ बंद होता है। अब भाग कौन से रहे थे आज? Divi's lab, M and M, S B I life, L T I Mindtree, इसकी मैंने पुट्टे स्क्वायर अप कर लिया, अदानी पोर्ट, सन फार्मा, हिंडाल्को।
अब गिरने वाले में आगे कौन थे? Britannia, S B I, Tata motor आज बड़ा गिरा यार, Bajaj auto, Axis, Kotak Mahindra, Bajaj finance. अब चार्ट पे मेरा ये मानना है अगर बाजार उन्नीस हज़ार सात सौ के ऊपर क्लोजिंग देता है ना, तब ये मानेंगे कि अब दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो है। फिर थोड़ा सा हमारे को डर कम हो जाएगा। मेरा तो फियर जब तक उन्नीस सात सौ के नीचे बना हुआ है कि अभी गिर सकता है। ये डेड कैट बाउंस है, जैसे बिल्ली मरती है ना तो खड़ के फिर गिर जाती है। लेकिन अभी भी मैं बुल ट्रेंड मान के चलता हूँ है, थोड़ा ऊपर का बुलिंजर बैंड ना कट गया, जरा वो ले लेगा तो बुलिंजर बैंड भी ऊपर से काफ़ी नीचे आ गया, देख रहे हो। तो कहीं ना कहीं ना हल्का सा कई चीज़ें ना एक ना अंदर से आवाज़ आती है दिल के अंदर से, उसको कोई कारण नहीं होता है। आपको उसे चार्ट पे नहीं दिख रहा, चार्ट पे सब कुछ नहीं दिखता है, दिल भी तो कोई चीज़ है, उसके अंदर से भी आवाज़ें आती हैं। दिल धड़कता है कि नहीं, आवाज़ आती है उसमें से। तो दिल कह रहा है कि यार थोड़ा बाजार में पोजीशन हल्की कर लो, मैंने कर ली। अब देखो, अब अब आप देखो उन्नीस हज़ार छः सौ के लपेटे में बाजार बंद हो, उन्नीस पाँच सौ पे देखो पुट राइटिंग दबा के बढ़ी है, कॉल राइटिंग कम हो गई है, ये तो तेजी का संकेत है। उन्नीस छः सौ पे कॉल राइटिंग हल्की बढ़ी है, पुट राइटिंग काफ़ी बढ़ी है, हालांकि total call writing put writing से ज़्यादा है। उन्नीस पाँच सौ पे मैक्सिमम पेन है, पर डेटा यही बता रहा है कि कहीं ना कहीं इस वक्त पुट राइटर्स कॉल राइटर्स पर हावी है, जो तेजी का संकेत है। और मंथली वाला तो वही है, उन्नीस हज़ार पे पुट राइटिंग हाईएस्ट है, बीस हज़ार पे कॉल राइटिंग। अब आप देखो पी सी आर देखा, मैंने कहा था ना पहले ही बता दिया वन पॉइंट जीरो एट है। वो ऑप्शन चेन एनालिसिस को देख के थोड़ा आइडिया लग जाता है। जो ये बाजार में ओवरसोल्ड पोजीशन थी वो ठीक हो गई है, मंथली भी स्ट्रांग है। तो भाई पी सी आर तो कह रहा है भाई सब ठीक है, सब बढ़िया है, सब बढ़िया है, लेकिन दिल मेरा जो है कुछ और कह रहा है। दिल तो बच्चा है जी, मानता ही नहीं, उसको लग रहा है कुछ गड़बड़ है बाजार में। अब जहां nifty तो बढ़िया हरियाली में बंद हुआ, nifty बैंक नहीं हो पाया, लालियाली में बंद हुआ। हालांकि लालियाली कम है पर हुआ तो लालियाली में। चौवालीस हज़ार अस्सी के लपेटे में बंद हुआ था, चौवालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार ही कह लो, नौ सौ तिरानवे कह रहे हैं, तो पैंतालीस हज़ार पे खुला, पैंतालीस का हल्का सा लेवल ऊपर काटा, फिर सारा डाउन डाउन डाउन, यहाँ पे बॉटम बनाया, फिर चौवालीस हज़ार सात सौ सतहत्तर का चौवालीस हज़ार आठ सौ सैंतीस पर बयालीस पॉइंट गिरकर पॉइंट जीरो नाइन परसेंट की गिरावट के साथ बंद हो गया। ये तो H D F C bank neutral था, अगर ये ज़्यादा गिर जाता तो ये भी गिर जाता। H D F C bank का बड़ा वेट है, I D F C first, IndusInd bank, I C I C I bank, bank of Baroda, Bandhan bank भागे। बंधन बैंक की पुट स्क्वायर आप की दो सौ छब्बीस का रेट चल रहा था, भाग गया। थोड़ी देर बाद करता तो प्रॉफिट ज़्यादा होता। अब कोई सपना आएगा कान में आके बोलेगा।
पर ठीक है, ज़्यादा चक्कर नहीं, कमा लिया ना। देखो आप सोचोगे समुद्र का सारा पानी पी लो, नदी का सारा पानी, समुद्र का तो कैसे पियोगे, नदी का सारा पानी पी लो, तो भाई साहब नदी का पानी नहीं पियोगे, उसमें डूब के मर जाओगे। अरे अपने हिस्से का पानी पी लिया, बाकी छोड़ दिया औरों को पीने के लिए। सारा प्रॉफिट हमने ही कमाना है क्या, और कुछ ना कमाएं, लूट लो सबको, अपना हिस्सा कमा लिया, बाकी औरों के लिए छोड़ दिया। ये सब शेयर गिरे हुए थे। अब इसको तो हमने डिस्कस कर ही लिया। अब ये देखो पैंतालीस हज़ार के लिमिट में बंद हुआ, पैंतालीस हज़ार पे देखो कॉल राइटिंग बढ़ी है, पुट राइटिंग घटी है। अब यहाँ पर मंदी नजर आ रही है। तो nifty फिफ्टी में ऑप्शन चेन एनालिसिस तेजी की तरफ इशारा कर रहा था, यहाँ मंदी की तरफ कर रहा है। तो अब इसका पीसीआर देख लो, आपको आइडिया लगेगा। देखो इसका पीसीआर गिरा है, यानी nifty बैंक कमजोर है बिल्कुल, nifty फिफ्टी स्ट्रांग है। तो ये जो इस तरह के विरोधाभास वाली स्थिति होती है ना, तो मेरा दिल नहीं मानता, तो मेरा दिल नहीं मानता, मुझे लगता है कुछ गड़बड़ है। तो बेटा ये थी सारी कहानी। मैं वीडियोस द्वारा, इलस्ट्रेशन द्वारा आपको रिस्क रिवॉर्ड समझाने की कोशिश करता हूँ। अब मैंने बेनिफिट उठाया फ्यूचर में, सब ठीक है, पर शेयर गिर रहा है तो कहीं गड़बड़ होगी ना, डर लग रहा है ना। हालांकि आपने देखा होगा, आपको लगता तो खामखा डर रहे हैं, इतना अच्छा प्रॉफिट कमा रखा है, इतना सारा डिविडेंड ले रखा है, फिर भी अपनी कहानियाँ सुना रहे बेकार की। कह रहे हो ना, मैडम भी हंस रही है। अरे नहीं, डर तो लगता है ऐसे भाई, मुझे शेयर मार्केट से बड़ा डर लगता है, मैं तो ऑपरेटर बैठा खा ना जाए मुझे कोई, मैं बहुत डरता हूँ शेयर मार्केट से। तो यही चीज़ मैं आपको इलस्ट्रेट करने की कोशिश करता हूँ वीडियोस द्वारा, अपने ट्रेड्स के द्वारा। तो मैं किसी को टिप नहीं देता, क्योंकि मेरा मानना है जिसने ली टिप उसकी हुई टिप। बाय सेल जिसका पैसा है उसका राइट है। अगर उसको समझ नहीं आता किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र की एडवाइस ले, उससे पूछे उसका रिस्क एपेटाइट क्या है, अपने हिसाब से फैमिली के साथ सबके साथ डिस्कस करके अपने रिस्क एपेटाइट के साथ ट्रेड कर सकते। मेरा तो सच में ये मानना है कि ट्रेड कितना करना है ना, कि कोई किसी को investment के लिए तो कोई चीज़ बता सकता है, कोई फंडामेंटल तो समझा सकता है, और कितना पैसा उसमें लगाना है, उसको खरीदना नहीं खरीदना है, बेचना नहीं बेचना, ये हर आदमी की अलग सोच है। किसी के कहने से कभी कुछ करना ही नहीं चाहिए। अपने दिल से देखो, दिल से जो आवाज़ है ना उसको पहचानो, फिर करो। क्योंकि हर आदमी ना अलग तरीके का है, हर आदमी की अपनी घबराहट है। मैं कह रहा हूँ डर लग रहा है, डर लग रहा है, आप हंस रहे होगे, पहले साथ साथ फ्यूचर प्लस रखें, वेदांता के कह रहे हैं डर लग रहा है, डर लग रहा है, डर लग रहा है, डर लग रहा है तो करे क्यों थे भाई? करे इसलिए डिस्काउंट पे था फ्यूचर, बता तो रहा हूँ, नजर आई अपॉर्चुनिटी कर लिया। अब डर यूँ लग रहा है कि दो पुट्टे भी इतना मनी होगी ना, फिर मैंने शेयर भी थोड़े कम डिलीवर किए, पांच फ्यूचर तो प्लस कर लिए, पर मैंने चौदह सौ शेयर कम दिए। मैं वेदांता काफ़ी गिर गया, थोड़ा खरीद लो, दो पुट्टे आ गई, चौदह सौ कम आ गए, तो दो तो चार हज़ार, पाँच हज़ार चार सौ शेयर तो और खरीदे गए ना एक प्रकार से। पर ठीक है यार, आप थोड़ा काम करते हैं तो आदमी यार ठीक है, ऐसा भी नहीं, इतना भी नहीं डरना चाहिए ना। फिर डिविडेंड तो आ ही रहा है, मुझे साढ़े अठारह रुपये का डिविडेंड का भी बड़ा लालच हुआ है। तो अब देखो यार, वो डिविडेंड पे कई बार मार देते हैं, कोई चार सौ रुपये पे उसने तीस रुपये का डिविडेंड दिया था शायद, साला शेयर सौ रुपये गिर दिया। <laughs> तो है बड़ी गड़बड़ वाली कंपनी, ऑपरेटर्स में काम बड़ा ज़बरदस्त करता है। बाकी इनका सेमीकंडक्टर प्लांट अगर लग गया ना, वो न्यूज़ कामयाब हो गई, जिस पे बड़ा मैं फेथ कर रहा हूँ कि मैंने कह रहा हूँ अब की बार भी नहीं हुआ तो कितनी बदनामी हो जाएगी वेदांता ग्रुप की। तो अगर आप भी मेरे स्टूडेंट बनना चाहें, रिस्क रिवॉर्ड देखना चाहें, मैं कैसे संभालता हूँ, कैसे फंसता हूँ, कैसे अपने को डराता हूँ, डरता हूँ, कैसे अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठाता हूँ, कैसे करता हूँ, टिप विप के लिए नहीं है, देखने के लिए, समझने के लिए, एजुकेशन के लिए, तो आप मेरे स्टूडेंट बन सकते हैं। व्हाट्सएप पे मेरी टीम को कॉल करें सत्तर ग्यारह तीन सौ तीस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven, या यूट्यूब का बनना चाहें तो मेंबरशिप सेक्शन में जाकर बन सकते हैं। डीमैट अकाउंट खुलवाना हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसी से खुलवाइए। कोई दिक्कत आती है मेरी टीम को कॉल करिए, वो आपकी हेल्प करेगी। इसी के साथ साथ bye bye, God bless you, happiness. आप stock market में राजा महाराजा बने।